आप सब को नमस्कार, बहुत-बहुत स्फागत करता हूँ हमारे चैनल पे PM Plans Design and Knowledge में दोस्तों जैसे की सेप्टिक ट्यांग के बारे में मैंने आपको बताया था पार्ट वार्न में कि 3-5 में अगर बना रहे हैं तो कितना सेप्टिक ट्यांग का लंबाई चोड़ाई और गहराई कितना आप रखें आज जोस्तों पार्ट टू में मैं आपको पताऊंगा अगर आप पार्किंग के नीचे सेप्टिक ट्यांग बना रहे हैं तो क्या आपको beam का नीचे beam का ढ़लाई करके उसके उपर जुडाई करना चाहिए या एसे ही आप बालू डालके PCC डालके जुडाई कर सकते ही क्यूं beam ढ़लाई करना जरूरी है या अगर आप नहीं ढ़लाई करेंगे क्या तो भी चलेगा उसके बारे में हम पूरा डीटेल में बात करेंगे वो भी साइट पे जाके उसे पर एक छोटा सा रिक्वेस्ट करूंगा अगर आप हमारे चैनल पे ने हैं चैनल को पीजरो सब्सक्राइब कर दीजिए बगल में जो बेल आइकन है उसको जरू प्रेस कर दीजिए क्योंकि इससे ही हमारे चैनल से आप लोगों को घर का नक्सा प्लांट डिजाइन एलिवेशन घर का कंस्ट्रेक्शन से एलेटेड इससे ही वीडियो जानकरी आप लोगों को आगे मिलता रहे गया है चले दोस्तों बीना दिर के सीधे चलते हैं साइट पर जैसे कि दोस्तों आप यहां पर देख सकते हैं कि अभी बीम का सट्रिंग हो गया है अभी धलाई का काम चल रहा है मैं आपको बता दू कि चार कॉलम यहां पर दिया गया है पॉलम देना दोस्तों बहुत ही ज़रूरी है क्यों जरूरी है बीम देना क्यों जरूरी है उसके बारे में हम बात करेंगे पहले दोस्तों आप जान लीजी देखिए चार यहां पे partition किया गया है जो कि चार हिस्सों में यह divide हो रहा है जो कि एक inlet रहेगा वहां से पानी आएगा दूसरे चांबर से और दो शोकपीट रखा गया है शोकपीट रख सकते हैं आप अगर यह सुच रहे हैं कि पानी लिक्यस का दिक्कत हो सकता है तो ऐसा कुछ भी नहीं होगा आप chemical देखें फ्लेस्टर करके उसके बाद आप पर्निंग भी कर सकते हैं तो पानी का लिक्यस नहीं होगा अब दोस्तों बात कर खेंगे जो रॉड लगा गया है तो आपका आइठ है आपका आड़फिट जो श्टिल लगा गया है वो चार सरीया दिया गया है 16 mm का 4 सरिया लगाए गया है कॉलम में और जो beam में सरिया लगाए गया है वो दोस्तों लगाए गया है 12 mm का 4 सरिया beam में लगाए गया है और धलाई करने का बाद beam का जो size रहेगा वो रहेगा आपका 10 inch by 10 inch आपका beam का size रहेगा मैं आपको यहाँ पर बता दू कि बीम देना क्यों जरूरी है मैं आपको बतायाता हूं बिल्कुल भी वीडियो का आप स्कीप मन केजिए आप लास्ट तक वीडियो को देखते रहे देखे जैसे कि यहाँ पर पूरा ढलाई का काम खतम हो गया है अब जुडाई का कम चल ला है बीम देना दोस्तों इसलिए जरूरी है कि यह जो परकिंग आप देख रहे हैं यहाँ पे दो कार रहेगा यहाँ पे पांच-छे बाइक रहेगा अगर और भी जगा बचा तो एक कार और भी रह सकता है पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पां कि वह बीम में जुडाई से जुडाई से जाके बीम में डिस्टिवूट होगा आपका लोड तो अगर छोटा सा आपका पार्किंग है तो आप जुडाई से आराम से कर सकते हैं जो कि आपका बाइक बगरा सिर्फ रहेगा तो जुडाई से आराम से कर सकते हैं लेकिन अगर द दोस्तों अभी दोस्तों क्या हो रहा है कि जितना भी आपका माली जितना ज्यादा आपका गाड़ी रहेगा उतना ही ज्यादा लोड रहेगा उस हिसाब से उस हिसाब से आपको वीम का डिजाइन भी उस हिसाब से करना है तो में दोस्तों यह है कि पार्किंग के निचे अगर अगर बड़ा सा पर्किंग और ज्यादा कार ज्यादा वेहिकिल रह रहा है तो आप कॉलम और नीचे बीम ढ़लाई करके ही सप्टी टैंक को बना रहे हैं तो आपको बीम देना बहुत ही जरूर है क्योंकि गाड़ी का जो लोड आएगा वो डिस्ट्रीबूट होगा कॉलम से कॉलम से लेके बीम से डिस्ट्रीबूट होगा जोस्तों मैं उमिद करता हूँ यह जानकर यह वीडियो आप लोगो पसंद आया हुआ कुछ नॉलेज आपको मिला हुआ आप अगर पार्किंग के अंडर सेप्टी टैंक बनाएंगे तो किस प्रकार आप बना सकते हैं इसका पार्ट थ्री वी वीडियो दोस्तों मैं लेके आऊंगा अभी कंश्ट्रेशन का काम चालू हो रहा है मतलब चल रहा है पार्ट थ्री वी वीडियो लेके आएंगे किस तरी की सा आपको पार्टिशन देना है वो भी मैं आपको बताऊंगा अगर वीडियो पसंद आया आप